दोस्तों, एक इंटर्व्यू के दौरान पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम से एक मज़ेदार सवाल पूछा गया बाबर से पूछा कि यदि किसी T20 मैच में एक ओवर में 10 रंच चाहिए और आपके पास बॉलिंग के लिए जस प्रीद बुमराह और नसीम शाह दो बॉलर हो तो आप कौन से बॉलर से गेंदबाजी करवाना पसंद करेंगे तो दोस्तों, इसका बाबर आजम ने बिना सोचे ही जवाब दिया कि वह निश्चित रूप से नसीम शाह को बॉलिंग देंगे क्योंकि नसीम शाह ने 99 T20 मैच में 102 विकेट लिये हैं जबकि सवत्रा टेस्ट में 551 विकेट ले चुके हैं अब सोचल मीडिया पर बाबर आजम की लोग निंदा कर रहे हैं और कह रहे हैं ऐसा उन्होंने अपने पाकिस्तान प्रेम के चलते किया है दोस्तों नसीम शाह और जस्परीद बुमरा मेंसे आप किसे अच्छा बॉलर मानते हैं कमेंट करके बताएं